अलग अलग रित्मों में अलग अलग तरह के खानपान का विधान की आरिवेद में अलग अलग बात पितकफ के आपकी प्रकृति उसके अनुसार आपको भोजन करना चाहिए और आपको संतुलित और अलपाहारी होना चाहिए अलपाहारी सदा सुखी खाने के एक घंटे बाद पाने पीना चाहिए सुबह दही दोपहर चाच और रात के खाने के एक घंटे बाद एक ग्लास दूद पीना चाहिए खाने के तुरंत बाद दूद नहीं दूद के साथ कोई नमक वाली वस्तों नहीं होने चाहिए दूद के साथ नमक वाली चीज़ें खाने से स्कीन प्रोब्लम होती है अब ये विरुद्दार भी थोड़ा बता देते हैं रात त्री को दही चांट से विरुद्दार है आज कल इमिनिटी की प्रोब्लम बहुत आ रही है लोगों का इमिन सिस्टम वीक हो रहा है अब इस इम विरुद्दार से स्कीन डिजीज होते हैं और विरुद्दार से इमिनिटी कम हो जाती है और विरुद्दार से हमारे दोश विकृत हो जाते हैं वात पित कफ सम होने चाहिए सम दोशा किसी को वात प्रबल किसी को पित किसी को कफ किसी को तो त्री दोश ही विकृत हो जाते इसलिए रात को दही चाश नहीं लेना चाहिए पहले तुम्हें देखता था गुजराती लोग रात को खाटी चाश बाजरानो रोटलो और रेंगना भुर्तू गुजराती में बात करी तो गुजराती से नहीं बागी नहीं बाकी को समझ में नहीं आए गिया क्योंकि मैंने देखा अंकड़ा गुजराती से ना तो काठिया वाड मां तो गणु बुदू आवुज गता होई बदा तो ओ एक तो चास खटी फिर उपर से बैंगन का भरता फिर लाल मिर्च और बाजरे की रोटी जादातर लोगों को ये लगातर खाने से बवासिर हो जाता है क्यों सारी चीज़ें ऐसी खा रहे हो हाँ और वो रात को भी खा रहे हो रात को नहीं दो पहर चास सुबह दही दही भी खटा होता है न तो पित बढ़ जाता उससे इसल अथ्वा थोड़ी सी हरी मिर्चे जीरा और थोड़ा नमक हलका सा डाल देते तो होड़ डाइजिस्टी होती है सुबैद ही दोपर शांच रात को दूद खाने के घंड़ों दूद के साथ नमक का प्रियोग मत कीजिए उससे स्किन डिजीज बहुत और रहे हैं और उससे ऐसलिए मैस अट्रोमेंट डिजीज और कैंसर जैसे रोग होते हैं कुछ लोग ना खीर भी खाते हैं एक चमच खीर की एक चमच राइती की रे बावड़ों यह कांसे सीख लिया तुमने आप दही राइता खाने हैं दही राइता खाओ नो फिर खीर क्यों खाते हो खीर खाने हैं तो खीर खाओ आपको राइता खाने हैं सुबह खाओ दो पर खाओ राइता शाम को पाईसम दक्षिनवाले पाईसम बोलते हैं इधर खीर खीर बोलते हैं आपको खीर खानी है तो तो याद रखो विरुद्दार नहीं है दूद की साथ खटे फल भी नहीं खाने चाहिए आज कर तो फ्रूट क्रीम में सब खटे मिठे सम मिला देते हैं बाउड़ी बाउड़ी चीजी शीख ली कहां से दूद की साथ कभी भी खर्बूजा तर्बूजा तो भूल के भी नहीं खाना चाहिए उससे आपकी ततकाल मोत हो सकती है यहां तक कि खर्बूजा तर्बूजा खाके तो उपर से तुरंत पानी भी नहीं पीना चाहिए उसे बोड़ी वे रियक्शन हो करके मृत्यू तक होती है और हमने ये लाइव एक्जामपल देखें सुनें उसलिए आपको कहा रहे हैं अब किसी को एक्सपिरियंस करके देखना हो तो वसीयत आदी लिख देना पहले और तर्बूजा खाकर के उपर से दूद पीओ बज जाओ तो भगवान का कोई विशेश अनुग्रा है बाकि परलोग तो सीधे जाओगे यह चोटी चोटी बातों का परंपरा से पता है और भी बहुत सी चीजें विरुद्धार में हैं वैसे खाने में क्या खाना चीए पहले पहले अब आपके सामने फल भी है सलाद भी है पकावा भोजन भी है माने हलवा है फिर दाल रोटी सबजी है और सलाद भी है थोड़े फ्रोट्स भी है तो सबसे पहले क्या खाओगे तो आजकल इसमें लोग कन्फ्यूज रहते हैं अब इसमें भी कही मानने थे हैं कुछ लोग कहते हैं कच्चा और पकावा एक साथ नहीं खाना चीए इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है आप कच्चा पका खा सकते हो ज़्यादा तर भोजन हमारा कच्चा होना चाहिए अंकुरी तो होना चाहिए जो अंकुरी तो भोजन लेते हैं उनके बोड़ी में टॉक्सिंस नहीं बढ़ते हैं चॉक्सिंस साफ होते रहते हैं इसलिए ये रोज आप अंकुरित सुबह सुबह ले सकें तो बहुत अच्छी बात है ने तो सब्ता में कम से कम एक दिन अंकुरित अब देखो मैं पूरा फूड साइंस आपको बताता हूं बड़ा विशय है ये फिर ओशदियों पर आऊंगा फूड साइंस बहुत बड़ी है तो सलाद खीरा करें टमाटर पता गोवी अलग लग तरह की सलाद होते हैं और विदिश्यों में तो आजकल ड्रेसिंग करके खाते हैं और ड्रेसिंग में क्या होता है वो लोग डालते हैं ओलियो एल अपने हैं सबसे अच्छा है ड्रेसिं अब इधर के लोगों को खाना ही नहीं आता कुछ चीजें अब आप सलाद माने आपके खीरा करेला टमाटर पता गोवी और ऐसे गाजर ऐसे सबजियां और उसमें तेल डाल दो खालो गया आप विकर लगता है निकाय जाएगा इससे उनके पूरे पोशक तत्व निकलते है जितने भी सलाद हैं तमाटर है गाजर है जो भी आप पत्ते खाते हैं इनके पूरे पोशक तत्व निकल पाते हैं हकेले सलाद पूरी डैजस नहीं होती है इनके साथ तो वो लोग डालते हैं आप डाल सकते हो सरसों का तेल और आप लोग सरसों की चटनी घर में भी बना सक सरसों की चटनी बहुत अची होती है इसे इधर तो टमाटर मटर हर पुदीना इसके तो चटनी बनाते हैं आप देखो उधर गुजरात में जो है वो सिंगदाना की बनाते हैं साउथ में बहुत अच्छा होता है थोड़ी मात्रा में शरीर के लिए खैर तो सबसे पहले खाओ सलाद और फल उसके बाद खाओ भोजन और अंत में मिश्टान सबसे भारी भोजन सबसे अंत में जो भी खीर हलवा दी है और जो मीडियम भोजन है वो बीच में मीडियम वाला मीडियम में और सबसे हलका सबसे पहले कुछ भोजन भटो होते हैं वो सबसे पहले हलवे में हाथ आजमाते हैं बोलो रोटी तो रोज खाते हैं क्यों आनने के साथ कुस्ती की अब तो हलवाई खा लेँ तो हलवा खाओ तो क्या हलवाई खाओ फिर और चीजों को क्यों परिशान होते हो फिर तो सुनो, ये तो खाने का तरीका बता है, अभी आलग बात, दूसरी बात इसमें बहुत सी चीज़ें हैं, तो थोड़ा-थोड़ा संकेत कर देता हूँ जितनी भी हरे पत्ते वाली सबजीया हैं, इनको उबाल के मत खाये करो और आवले को भी उबाल के, आवले का तो ताजा का रस निकालो न, उसमें, जैसे आपको जो आवला जूस देते न, पतंजरी के तरफ से, उसको उबालते नहीं हैं उबालने से विटामिन C उड़ जाता है, बहुत से विटामिन, नुट्रियंट्स, मैक्रो नुट्रियंट्स, बहुत से पोशक्ततों उबालने से उड़ जाते हैं, तो सलाद और इनको तो ऐसे ही रखना चाहिए, और अंकुरित को भी कोछे लोग उबाल के खाते हैं, वैसे उसको भी वैसे खाना चीए, उबालने से बहुत से पोशक तत्व नश्ट हो जाते हैं, अज़ा मनुष्य को छोड़ करके बाकी कोई जीव जन्तु उबाल के खाते हैं क्या, यहां थी इतना बड़े घास, पत्ते खाता है, गन्ना और तमाव केला आदी, सब ऐसे कच्चे खा गाए भें सब कच्चा खाती हैं, जितने भी शाकारी जीव वो भी कच्चा खाते हैं, और मांसारी भी कच्चा ही खाते हैं, सेर आदी, कुत्ता आदी जो भी हैं, यह मनुष्य हैं जो पक्का पक्का खा करके पक गया, पिल-पिला हो गया खुद भी, तो पक्का हुआ कम ख कच्छा हारी, फला हारी, रसा हारी, रसा हार, कच्छा हार, फला हार, यह साथ भी कहार होते हैं